ये बताईए ये जो मौसम ने करवाट बदला है और इस तरह से बतात हो रही है इससे किसानों को और लोगों को क्या इससे फायदे हैं क्या इसके नुक्साने जो बेर मौसम की बारिस हो रही है अब जहां तक बारिस का मौसम का हिसाब है इस समय जितनी भी बारिस हो रही है कि किसान के लिए एकदम नुकसान ही नुकसान है यह कि फसिल पर बहुत ज्यादा नुकसान है किसानों के लिए बहुत भारी दिक्कत है ज्यादा तर सौ पासट तो गहुपर है और दाल वाली जैसे किरा हुआ नुकसान नुकसान पहुंचेगा अब सब फूड लिये हैं सब फूल मर जाएगा सरसों पर थोड़ा कम है सबसे जादत गुखुपर अदालहन पर नुकसान है किसानों की जीविता एक तरीके से खेती पर निर्भर है निर्भर है हाँ नुक्सान हो रहा है सारी भरती किसान लगा चुके है वह भी डाड़ हो जाएगा उनकी भरती निकालना भी मुस्किल हो जाएगा मैंने तो सही है सरकार को किसान के बारे में सोचना चाहिए उनके नुक्सान का कुछ भरपाई करना चाहिए आधकारी को सरकार तक बाद पहुचानी चाहिए इनलिये किसान के कमट तोट जा रही इस बार इस से क्या नाम है तरशा कहा के लेने वाले दरवावन कट्वा क्या है यह बहुत नुक्सान है किन फसलों को जो है इस बरसात से नुक्षान हो रही है लाही वह किराब है किस पर नुक्षान होगा इस बरसात से बहुत नुक्सान है इस नुक्षान है ने नहीं देखने पाधा नहीं है हमारा नाम उदाराज है लालपुर की रहने वाले हैं अच्छा यह कितना नुक्षान पहुत फसल को बहुत नुक्सान है कि मान लीजिए कि कम से कम 90-95 परसंट नुक्सान है जैसे गेहूं हुआ लही हुआ जिसका आलू नहीं खुदाई हुआ उसका आलू भी सड़ जाएगा मतर में फूर लग रहे हो खतम हो जाएगा मतलब हर फसल के लिए नुक्सान है बहुत पड़ेगा नुक्सान होिए प्षान से क्या पायदा नहीं कि सब्सक्रान को कुछ नहीं पादा क्या लगता है एके पासलों सो नुक्षान वह रहा है तो सरकार को किशानों को तुछ मदद करनी चाहिए करनी चाहिए सरकार को मदद करनी चाहिए और आदमी जो है सरकार का हमेशा वरोसा रखता है कि फसल नुकसान होने पर हमको मदद मिलेगी सरकार से कही कि पूरी जिविका जो है खेती से चलती है हुआ